Hello dear students, आज हम बच्चों बात करने वाले हैं Cardiac Cycle के बारे में। तो Cardiac Cycle होता क्या है वो अपने को समझना है। तो आप देखिए, हमारे हार्ट में एक Heart beat से लेकर के अगली Heart beat तक इस बीच में जो भी इवेंट होते हैं उन सारे इवेंट्स को कलेक्टिवली मिला करके हम नाम क्या देते हैं बच्चों? Cardiac Cycle कहा जाता है। अब एक Cardiac Cycle में कितना टाइम लग रहा है वो हमें पता होना चाहिए। तो हम अगर अपने अंदर बात करते हैं तो बेटा देखिए हार्ट रेट कितनी होती है, तो अपनी हार्ट रेट है 72 पर मिनट, यानी कि एक मिनट में हमारा हार्ट कितनी बार बीट करता है? 72 टाइम्स बीट करता है। अब अगर मैं निकालूं कि टाइम ऑफ वन बीट कितना आएगा, तो हमारे हार्ट में time of one beat will be equal to 60 by 72 second, और अगर हम इसे निकालते हैं तो ये कितना आता है? 0.8 सेकेंड आ जाएगा। यानी कि इस 0.8 सेकेंड में हार्ट में जो भी एक्टिविटीज हो रही हैं उन सारी एक्टिविटीज को सम अप करके टोटल करके अपन बेटा नाम क्या देते हैं? Cardiac Cycle कहते हैं। अब ये जो Cardiac Cycle है इसमें हार्ट को करना क्या है, तो हार्ट को करते हैं दो काम। पहला तो हार्ट रिलैक्स करे, रिलैक्स करेगा तो ब्लड हार्ट के अंदर भरेगा, और फिर हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करे जिससे कि हार्ट के अंदर मौजूद ब्लड पंप हो जाए। तो हार्ट को काम कितने करने थे? दो। पहला रिलैक्स करना है, दूसरा कॉन्ट्रैक्ट करना है। हार्ट का जो रिलैक्स करना है तो अपन ने यहां पर देखा कि जो एक्शंस होंगे वो कितने रहेंगे, तो हमने कहा कि एक्शन होंगे यहां पे दो। एक होगा जबकि हार्ट हमारा बेटा क्या करेगा? रिलैक्स, और दूसरा जबकि हार्ट हमारा करेगा कॉन्ट्रैक्ट। जब हमारा हार्ट रिलैक्स करता है तो इस फेज को नाम दिया जाता है डायस्टोल। तो रिलैक्सेशन वाले फेज का नाम क्या रहेगा? डायस्टोल। वहीं जब हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है तो हम इस फेज को नाम देते हैं सिस्टोल। तो relaxation is known as diastole while contraction is known as systole. अब हमारे हार्ट में टू टाइप ऑफ चैम्बर्स पाए जाते हैं।
Two smaller upper chambers are known as atria and two larger lower chambers are known as ventricles. अब ये जो एट्रिया और वेंट्रिकल्स हैं ये दोनों एक साथ काम नहीं करते हैं। रादर होता यह है कि एट्रिया पहले काम करता है और Ventricle बाद में काम करता है। तो ये दोनों कैसे काम करते हैं वो हमें समझना है। तो हमने यहां पर कहा कि हमारे हार्ट में दो टाइप के चैम्बर्स पाए जा रहे हैं और ये टू टाइप ऑफ चैम्बर कौन-कौन से हैं? Then one is atria and other is ventricle. अब ये जो एट्रिया और Ventricle हैं बच्चों, इन दोनों को रिलैक्स करना है, कॉन्ट्रैक्ट करना है। तो अब इनके रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन के बारे में देखते हैं। तो एट्रिया जब रिलैक्स करेगा तो आप उसे क्या कहेंगे? Atrial डायस्टोल कहा जाएगा। वहीं पर जब ये एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आप इसे क्या कहेंगे बच्चों? Atrial Systole कहा जाएगा। इन द सेम फैशन जब आप बात करते हैं Ventricle के बारे में तो Ventricle में कॉन्ट्रेक्शन को हम क्या कहेंगे? Ventricular systole. और वहीं पर Ventricle के रिलैक्सेशन को क्या कहा जाएगा? तो इसे नाम देंगे वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो उम्मीद करता हूं कि आपको सिस्टोल और डायस्टोल जो टर्म्स हैं ये आपको समझ में आई होगी। तो बच्चों हमने कहा Atrial डायस्टोल मतलब एट्रिया रिलैक्स किया, हमने कहा Atrial Systole यानी कि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया, Ventricular Systole यानी कि Ventricle कॉन्ट्रैक्ट किया, और वेंट्रिकुलर डायस्टोल यानी कि Ventricle ने डायस्टोल किया, Ventricle ने रिलैक्सेशन किया। हम देखेंगे कि इन इवेंट्स में कितना टाइम लगता है, इन इवेंट्स के अंदर क्या-क्या होता है, वो सारी चीजें हमको समझनी है। तो इन सारी बातों को समझने के लिए मैं पहले एनसीईआरटी जैसे बताती है उसके हिसाब से एक सिंपल से डायग्राम से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि यहां पर क्या-क्या होता है। तो आप देखिए एनसीईआरटी कहती है कि जो Cardiac Cycle है, ये आपने एक साइकिल बनाया, ये हो गया हमारा Cardiac Cycle. इस Cardiac Cycle में फेजेस होते हैं तीन। कौन-कौन से फेजेस हैं? तो इधर कहा कि पहला जो फेज है इसे कहा जाता है जॉइंट डायस्टोल। क्या कहा बच्चों? जॉइंट डायस्टोल कहा। फिर इसके बाद कहा कि अगला जो फेज आएगा इसको नाम दिया जाएगा Atrial Systole, और इस वाले फेज को हम नाम देंगे Ventricular Systole. तो इसका मतलब क्या हुआ कि एट्रिया सिस्टोल में कितने टाइम रहता है यह हमें जानना है। तो आप देखिए लगभग आप ये मान लें यहां पे टाइम था जीरो, यहां टाइम हुआ बच्चों पॉइंट वन, यहां जाकर के टाइम हो गया आपका पॉइंट टू, यहां पर टाइम हुआ पॉइंट थ्री, यहां टाइम हुआ पॉइंट फोर, यहां टाइम हुआ पॉइंट फाइव, यहां पे टाइम हो गया पॉइंट सिक्स, यहां टाइम हुआ पॉइंट सेवन और यहां ये टाइम हो गया जीरो पॉइंट एट सेकेंड, यानी कि हमारा एक cardiac cycle कंप्लीट हो गया। अब इसमें एट्रिया कितने टाइम सिस्टोल के अंदर है, तो पॉइंट फोर से लेकर के पॉइंट फाइव, यानी कि पॉइंट वन सेकेंड के लिए सिस्टोल में है। अब एट्रिया अगर बेटा सिस्टोल में रहता है जीरो पॉइंट वन सेकेंड के लिए, तो इसका मतलब हुआ कि एट्रिया डायस्टोल में कितने टाइम रहेगा, तो वो टाइम कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन सेकेंड, एकदम सही। अब हम देखते हैं ventricular systole के बारे में। तो ventricular systole में आपको टाइम कितना लगा, पॉइंट फाइव से लेकर के पॉइंट एट, यानी कि पॉइंट थ्री सेकेंड लगा। अगर आउट ऑफ the point eight second point three second के लिए Ventricle अगर सिस्टोल में है तो रिमेनिंग जो पॉइंट फाइव सेकेंड होगा उसके लिए Ventricle किसमें रहेगा, डायस्टोल में। तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल जो है इसके अंदर टाइम कितना लगता है, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड का टाइम लगेगा। और ventricular systole में टाइम कितना लगा, जीरो पॉइंट थ्री सेकेंड का टाइम लगेगा। तो बच्चों एक बार फिर से ध्यान देंगे टाइम पर, क्योंकि टाइमिंग के बारे में कई बार पूछा जाता है। तो मैंने क्या कहा कि Atrial डायस्टोल में लगने वाला टाइम कितना है, पॉइंट सेवन सेकेंड। Atrial systole में टाइम कितना लगता है, पॉइंट वन सेकेंड। Ventricular systole में टाइम कितना लगा, पॉइंट थ्री सेकेंड। और वेंट्रिकुलर डायस्टोल में टाइम कितना लगा, तो ये टाइम हो गया आपका पॉइंट फाइव सेकेंड। अब यहां पे क्या-क्या हो रहा होता है उन सारी चीजों को अपने को डिटेल्ड वे में समझना है, और इन्हें समझने के लिए पहले हम एक बार अपने हार्ट के कंडक्शन सिस्टम का हल्का सा एक ओवरव्यू लेंगे कि कंडक्शन सिस्टम कैसे काम करता है। तो हम जानते हैं कि हमारे हार्ट में जो कार्डियक मसल्स हैं उनमें से कुछ कार्डियक मसल ओवर स्पेशलाइज हो जाती हैं। इनके पास खुद ब खुद इंपल्स जनरेट करने की कैपेबिलिटी आ जाती है, जिसको कहा जाता है ऑटो एक्साइटेबिलिटी। और ऐसी कार्डियक मसल जिनके पास ऑटो एक्साइटेबिलिटी की प्रॉपर्टी है उनको क्या कहा जाता है, noddle tissue. क्या कहते हैं, noddle tissue कहा जाता है। अब ये noddle tissue क्या-क्या होता है, तो उसके लिए हमने हार्ट का एक डायग्राम बनाया।
ये हमारे हार्ट के फोर चैम्बर्स हो गए। अब ये जो फोर चैम्बर्स हैं, एज वी ऑल नो, हमारे हार्ट का ऊपर का जो ब्रॉड पार्ट है इसको कहा जाता है बेस, जबकि नीचे के नैरो पार्ट को हम क्या कहते हैं? अपेक्स कहते हैं। अब हमने एट्रिया और Ventricle को अलग-अलग डिवाइड कर दिया। जब एट्रिया और Ventricle को हमने डिवाइड किया तो डिवाइड करने वाली स्ट्रक्चर क्या रही बेटा? एवी सेप्टम है। फिर हमने क्या किया, एट्रिया को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया और अब देखिए हमने Ventricle को भी दो पार्ट के अंदर डिवाइड कर दिया। तो now this one is your right atria, ये क्या है? लेफ्ट एट्रिया है, ये राइट Ventricle है और ये क्या है? लेफ्ट Ventricle है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारे noddle tissue में फर्स्ट क्या होता है कि राइट एट्रियम की अपर राइट वॉल में, कहां पर? राइट एट्रियम की अपर राइट वॉल में एक पैच ऑफ noddle tissue पाया जाता है और इस पैच ऑफ noddle tissue का नाम होता है एस ए नोड। क्या कहेंगे इसे? एस ए नोड कहा बच्चों। एस ए नोड का एक और नाम होता है पेसमेकर। तो S A node is also known as pacemaker, इसे पेसमेकर कहा जाता है। ऐसे ही यहां पर जो राइट एट्रियम है उसकी लोअर लेफ्ट वॉल, फिर से ध्यान देना, राइट एट्रियम की लोअर लेफ्ट वॉल, यहां पर another patch of nodal tissue is present और ये जो patch of nodal tissue present होता है इसको बच्चों बताओ हम नाम क्या देते हैं? तो इसे नाम दिया जाता है एवी नोड। तो इसको हमने क्या कहा? एवी नोड कहा। और ये जो एवी नोड है इसको कहा जाता है पेस सेटर। तो AV node is also known as pace setter. Now जो एवी नोड है वहां से noddle tissue के कुछ बंडल्स ओरिजिनेट होते हैं। जो बंडल्स यहां से ओरिजिनेट हो रहे हैं इन बंडल्स को नाम देते हैं एवी बंडल। क्या कहा जाता है? एवी बंडल कहा जाता है। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आप देखो स्टार्ट कहां से हुआ? एट्रिया से, आया कहां तक? Ventricle तक। तो इसीलिए हमने इसको नाम क्या दिया? एवी बंडल कहा है। ये एवी बंडल आगे चल करके डिवाइड हो जाता है दो पार्ट्स में या दो ब्रांचेस के अंदर डिवाइड होगा। एक ब्रांच तो बेटा ये बनी और दूसरी ब्रांच ये बन गई। So now it get divided into two parts. एक यहां पर रहा, दूसरा यहां पर रहा।
अब ये पहुंचता है हार्ट के अपेक्स तक और अपेक्स तक पहुंच करके अपनी साइड के Ventricle की वॉल में चला जाता है। तो अपने साइड की Ventricle की वॉल में जो चला गया, अब इन दोनों को नाम क्या दिया जाता है? So they are called as left and right bundle branch. क्या बोलते हैं इनको? Left and right bundle branch कहा जाता है। तो एवी बंडल हुआ, उसके बाद आ गया left and right bundle branch. AV bundle और लेफ्ट और राइट बंडल ब्रांच, इनको कलेक्टिवली मिला करके नाम दिया जाता है बंडल ऑफ his. तो कलेक्टिवली बच्चों हमने इनको क्या कहा है? बंडल ऑफ his नाम दिया है। अब ये जो बंडल ऑफ his है, इससे हार्ट के एंडोकार्डियम में कुछ फाइबर्स जाते हैं और जो फाइबर यहां पर जाते हैं इनको नाम दिया जाता है बेटा Purkinje fibre. So these fibers are known as Purkinje fibre. तो यहां से कुछ फाइबर्स ओरिजिनेट होंगे जो हार्ट के एंडोकार्डियम में जाते हैं और ये जो फाइबर्स हैं इनको आप नाम दे रहे हैं purkinje fibre. यहां पर ये पूरा noddle tissue मुझे इसलिए आपको समझाना था क्योंकि बिना इंपल्स के प्रोपेगेशन का तरीका या पाथ जाने बिना हमारे लिए प्रिसाइजली ये कह पाना या बता पाना थोड़ा मुश्किल काम है कि कैसे कैसे हार्ट काम करेगा। तो मैंने कहा कि ये बेटा अपने पास क्या हो गया, इसको हमने कहा कि this is purkinje fibre. तो आप देखिए यहां तक हमने कहा कि हमारे हार्ट के noddle tissue में क्या-क्या पाया जाता है। बच्चों आप जानते हैं कि हमारा हार्ट ऑटो एक्साइटेबल होता है।